जय भीम के नारों से मिशन मूवमेंट चलने वाला नहीं है। हालाँकि जय भीम के नारों से आंदोलन को उत्तेजना जरूर मिलती है और उत्तेजना भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, लेकिन उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप अपने इतिहास को अच्छी तरह से समझें। अगर उनको फिल्म देखने के लिए बोल दो तो वो तीन घंटा फिल्म देख लेंगे नॉन स्टॉप, लेकिन अगर एक घंटे का कोई कैडर प्रोग्राम हो, उसको देखने की बात है तो बिल्कुल नहीं देखेंगे। वो क्या देखते हैं? टिकटॉक पर एक मिनट का, डेढ़ मिनट का वीडियो, उसमें क्या होता है? मरने मारने की बात। पढ़ते लिखते नहीं है, पढ़ने का उनको शौक नहीं है, तो वे अपने दुश्मन और दोस्त पर पहचान नहीं कर पाते हैं, उसकी गंभीरता को नहीं देख पाते हैं। और जो अपना साहित्य पढ़ लेता है वो कभी भी किसी भी हालत में आरएसएस की जो मनुवादी व्यवस्था है उसके शिकंजे में कभी नहीं फंसता। लेकिन जो युवा आज पढ़ा लिखा नहीं है, पढ़ता लिखता नहीं है, ना तो उसने स्कूली एजुकेशन ली है, ना कॉलेज वाली एजुकेशन ली है, और ना ही समाज की एजुकेशन, अपने महान पुरुषों के साहित्य की एजुकेशन अभी तक उसने ली है। जय भीम, नमो बुद्ध साथियों। साथियों, अभी कुछ दिन पहले एक ऐसे युवा से हमारी मुलाकात हुई जो वास्तव में क्रांतिकारी है। उसकी भावनाओं में क्रांति कूट कूट कर भरी हुई है। अगर मैं कहूँ कि वह युवा वास्तव में आज के युवाओं को बहुत अच्छे ढंग से बहुजन आंदोलन के लिए प्रेरित करने का कार्य कर रहा है, तो उसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, बल्कि मैं कहूँ कि बहुत कम रह जाएगा। उसकी तारीफ में मेरे पास शब्द नहीं है कहने के लिए। लेकिन जब मैं उससे मिला और जब मैंने उससे चर्चा की तो उसकी प्रतिभा के दर्शन तो मुझे हुए ही, लेकिन साथ ही साथ मुझे इस बात का भी एहसास हुआ कि यह युवा अन्य युवाओं की भांति गुम रहा है। मैंने जितनी चर्चा उस युवक से करी, उस चर्चा में उस युवक के जो चिंतन है, विचार है, उन विचारों में गहराई का अभाव देखा। हालाँकि इस युवक की जो उम्र है उसमें चिंतन की गहराई की उम्मीद करना बेईमानी है, लेकिन जो उम्मीद उस युवक से थी कि कम से कम जिस संगठन से वह जुड़ा हुआ है, जिस व्यक्ति से वह जुड़ा हुआ है, उस व्यक्ति ने जो कुछ सिखाया है, जो कुछ विचार दिए हैं युवाओं को, जो कैडर युवाओं को दिया है, कम से कम वो कैडर के दर्शन तो उस युवा से होने ही चाहिए थे।
साथियों, नीलम जी ने उस युवा का बहुत अच्छा इंटरव्यू लिया और पूरे इंटरव्यू में उसके पास इस बात के सिवाय कहने के लिए कुछ नहीं था कि आने वाले चुनाव में जो लोग ज़मीन पर काम कर रहे हैं उनको जनता देखेगी और स्वयं निर्णय करेगी। अगर आप वह वीडियो यूट्यूब पर जाकर हमारे चैनल NB NEWS 24x7 और धम्मपथ इंडिया पर देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि कितनी बार वह युवक यही कहने के लिए मजबूर है, क्योंकि उस युवक के पास अन्य कोई बात नहीं है। साथियों, ये जो ज़मीन पर जो कार्य कर रहा है, इसका मतलब क्या है? ज़मीन पर कार्य करने का मतलब क्या है? बहुत से लोग ये सोचते हैं कि जो गली-गली जाकर पर्चे बांटने का कार्य है या लोगों से संवाद करने का कार्य है, अधिकतर लोग इसी बात को, इसी कार्य को ज़मीनी स्तर का कार्य समझते हैं। बड़ी भ्रामक बात है और इसी भ्रम में हमारे युवा जी रहे हैं और उनको लगातार गुमराह किया जा रहा है। ये ज़मीनी स्तर पर जो कार्य करेगा, आंदोलन जो करेगा, जो लोगों के सुख दुख में जो खड़ा होगा, इस तरह की बातें कौन कर रहा है और क्यों कर रहा है और ये ज़मीनी स्तर है क्या? साथियों, ज़मीनी स्तर है अपने आंदोलन को बिल्कुल गहराई से समझना। जो व्यक्ति अपने आंदोलन को बड़ी गहराई से समझता है, फिर वह इस काबिल हो जाता है कि वह अपने दुश्मन और दोस्त में फर्क करने लगता है, वह फर्क करना जान जाता है। इसे कहते हैं जमीनी स्तर पर। लेकिन जो युवा आज पढ़ा लिखा नहीं है, पढ़ता लिखता नहीं है, ना तो उसने स्कूली एजुकेशन ली है, ना कॉलेज वाली एजुकेशन ली है, और ना ही समाज की एजुकेशन, अपने महान पुरुषों के साहित्य की एजुकेशन अभी तक उसने ली है, और वह यह दावा करता है कि ज़मीनी स्तर पर जो कार्य करेगा उसको जनता देखेगी। तो साथियों, एक बात और इस युवक ने कही, मैं इसकी तारीफ करे बगैर नहीं रह सकता, लेकिन मेरा यहाँ मकसद इस वीडियो को बनाने का उसकी किसी भी तरह से आलोचना करना नहीं है, बल्कि समाज के युवा को जागरूक करना मेरा इस वीडियो के माध्यम से उद्देश्य है और मैं इसी उद्देश्य से यह वीडियो बना रहा हूं। तो जब यह जो लोगों के सुख दुख में जो शरीक होगा उसे जनता खुद देखेगी, स्वयं देखेगी और उसको वोट करेगी। ये जो बातें हैं आज हमारे बीच में कुछ एक युवा नेतृत्व उभर कर आ रहे हैं राजनीति में, हमें उनका स्वागत करना चाहिए, लेकिन उन्हें इस बात के लिए सक्षम होना चाहिए कि जो हजारों लाखों युवाओं की भीड़ उनके पीछे आने वाली है, आज नहीं तो कल आएगी, तो उसके लिए उनके पास एक कैडर होना चाहिए। उसके पास उनको सिखाने के लिए एक प्रोग्राम होना चाहिए, जिस प्रोग्राम के माध्यम से वह उन युवाओं को जागरूक करे और फिर वे युवा अपने गली मोहल्ले, अपनी बस्ती, अपने गांव जाकर उस कैडर का प्रचार और प्रसार बिल्कुल वैसा ही करें। अगर हमारा युवा जो आज नेतृत्व प्रदान कर रहा है, अगर वह कैडर देने में सक्षम नहीं है, वह अपने इतिहास को नहीं जानता है, वह अपने महान पुरुषों के साहित्य को नहीं जानता है, उसको पढ़ा नहीं है उसने, तो यह समाज के लिए बहुत ही खतरनाक स्थिति हो जाएगी। और मैं इस बात के लिए कई बार आगाह कर चुका हूं। साथियों, प्रश्न यह उठता है कि ये मोटे-मोटे जो बातें, जो मोटे-मोटे तथ्य देकर लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करने का जो काम ये युवा करने का कार्य कर रहे हैं, इसमें कितनी गंभीरता है। उदाहरण के लिए मैंने आपको बताया अभी कि जो ज़मीनी स्तर का कार्य है वो ये समझते हैं कि गली गली जाकर, गली मोहल्लों में जाकर शोर मचाना, लोगों को जागरूक करना, जय भीम के नारे लगाना और इन नारों के जरिए ही लोगों को जागरूक करना, बाकी पढ़ाई लिखाई साहित्य से रूबरू होना उनके इस कैडर में, इस कार्यक्रम में है ही नहीं। इसी प्रकार से जो यह युवा कहते हैं कि जो लोगों के सुख दुख में खड़ा होगा, जो लोगों के लिए जमीन पर उतरकर आंदोलन करेगा। साथियों, हमने देखा दिल्ली में स्वराज बिल की मांग को लेकर अन्ना मूवमेंट चला रामलीला मैदान में, और केजरीवाल और जितने भी ये स्वर्ण समाज के लोग थे, इन्होंने उस मूवमेंट को बहुत बढ़ चढ़कर उसको हाइप दी, बहुत ऊंचे स्तर तक ले गए। और उसके बाद उसमें से एक पार्टी निकली, केजरीवाल की आम आदमी पार्टी, और लोगों को ऐसा लगा कि यह जो पार्टी है ये वास्तव में लोकतंत्र के आधार पर बनी पार्टी है, लोकतंत्र की बात करती है, आम आदमी की बात करती है। और हमारे समाज के लोग यह जान भी नहीं पाए, इस बात को महसूस भी नहीं कर पाए कि कितना बड़ा षड्यंत्र इस पार्टी के पीछे छुपा हुआ है, उस अन्ना आंदोलन के पीछे छुपा हुआ है।
हमारे लोग ये सोच रहे थे कि अन्ना आंदोलन के माध्यम से हमारी आवाज़ वहाँ पर उठाई जा रही है, हमारे लिए लोग सड़कों पर उतर रहे हैं, हमारे लोग आंदोलन कर रहे हैं। और इसीलिए जो मैंने बात कही कि हमारे लोग जब साहित्य नहीं पढ़ते हैं, पढ़ते लिखते नहीं हैं, पढ़ने का उनको शौक नहीं है, तो वे अपने दुश्मन और दोस्त पर पहचान नहीं कर पाते हैं, उसकी गंभीरता को नहीं देख पाते हैं। और जो अपना साहित्य पढ़ लेता है वो कभी भी किसी भी हालत में आरएसएस की जो मनुवादी व्यवस्था है उसके शिकंजे में कभी नहीं फंसता। लेकिन दिल्ली का हमारा पूरा का पूरा समाज आज आरएसएस की गिरफ्त में आकर पानी और बिजली के मुद्दों पर बहक गया है, अपने दुश्मन के हाथों बिक गया है। साथियों, जो लोग आज ये कह रहे हैं कि जो लोग जमीन पर उतर कर आंदोलन करेंगे, लोगों के सुख दुख में खड़े होंगे, तो कहने का मतलब यही है कि हमारा दुश्मन भी हमारे साथ में कभी भी खड़ा हो सकता है। हमारा दुश्मन भी हमें अपने खेमे में मिलाने के लिए हमारे लिए आंदोलन कर सकता है। एक और बड़ा उदाहरण अक्सर मैं देता हूं, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के ही समय की बात है। उस समय बाबू जगजीवन राम जी भी बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की तरह अपने समाज का एक चेहरा थे, लेकिन वो चेहरा कांग्रेस की तरफ से हमारे समाज में प्रस्तुत किया गया था। बाबू जगजीवन राम जी भी अपने समाज के सुख दुख में खड़े हुआ करते थे, उनके लिए भी कांग्रेस की तरफ से आंदोलन किया करते थे। लेकिन हर जगह वह यही कहा करते थे कि दलितों का मसीहा अंबेडकर नहीं है, दलितों के मसीहा गांधी जी हैं। तो ये बात कैसे समझेगा हमारा समाज? आज तक हम अभी तक यही नहीं समझ पाए हैं और हम इसी गुमराही में चल रहे हैं। हमें इतना गुमराह किया जा रहा है। जो युवा आज खुद कैडर नहीं समझता है, खुद साहित्य नहीं पढ़ता है, खुद साहित्य को जानता नहीं है, तो उससे हम कैसे उम्मीद करें कि वो उस आंदोलन को नेतृत्व दे पाएगा? मैंने बड़ी गहराई से जो युवाओं का जो आज नेतृत्व चल रहा है उसका विचार किया, उस पर मंथन किया और उस पर वीडियोस बनाए, तो बहुत सारे लोगों से हमें आलोचनाओं का शिकार होना पड़ा। और हम आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आप लोगों ने हमारे कार्य को सराहा और हमारा यूट्यूब चैनल बहुत अच्छी प्रगति पर है। लेकिन जिस तरह की प्रगति की उम्मीद हमें थी उस तरह की प्रगति नहीं मिल पा रही है। कारण यह है कि हम सच बोलते हैं, कारण यह है कि हम अपने इतिहास का अध्ययन करते हैं, कारण यह है कि हम बड़ी बारीकी से तथ्यों की जांच कर कर आपके सामने रखने का प्रयास करते हैं। इसीलिए हम जो है अपनी पत्रकारिता में निष्पक्ष रहते हुए भी निष्पक्ष नहीं हो पाते हैं, क्योंकि हमें अपने समाज को एक नेतृत्व प्रदान करना होता है अपने चैनल के माध्यम से। हमें अपने समाज को दिशा देनी होती है।
इसीलिए हमारी गति स्लो है, अन्य चैनलों के मुकाबले बहुत स्लो है, क्योंकि अन्य चैनल हर जगह जाते हैं, हर किसी की बात करते हैं और उनका किसी भी प्रकार का पक्षपात वाला या जो कहें कि गहरा मिशन मूवमेंट वाला जो रवैया है वो नहीं है। उनका मेन उद्देश्य यह है कि उन्हें अपने चैनल की प्रगति देनी है और समाज की बात भी करनी है। मैं ये नहीं कहूँगा कि वे लोग समाज की बात नहीं उठाते, वो 80% समाज के लिए कार्य करते हैं, लेकिन जहाँ पर एम्प्लॉयमेंट की बात है वहाँ पर चैनल के लिए न्यूट्रल पक्ष में रहकर और लोगों से भी बात करनी होती है। लेकिन हमारे साथ समस्या ये है कि हम विशुद्ध रूप से अपने समाज की बात करते हैं, अपने समाज के मिशन मूवमेंट की बात करते हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा संघर्ष ज़्यादा करना पड़ रहा है। तो साथियों, जो युवा ये कह रहे हैं उनकी बातों में बिल्कुल भी दम नहीं है। उसके अलावा बात और अच्छी कही, बहुत अच्छी बात कही कि हमारे युवा बेशक किताब नहीं पढ़ते, साहित्य को पढ़ते नहीं हैं, लेकिन वे यूट्यूब और सोशल मीडिया के माध्यम से वीडियो सुनकर वे मिशन मूवमेंट को जान लेते हैं। साथियों, अगर ऐसा भी हो तो भी बहुत अच्छी बात है। हालांकि जो सोशल मीडिया पर जो वीडियोज होते हैं उसमें बहुत कम मात्रा में वह चिंतन जो साहित्य के द्वारा मिलता है, किताबों के द्वारा मिलता है, उसका 10% ही वहाँ पर उपलब्ध हो पाता है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा जो वीडियोस देखे जाते हैं वो मनोरंजन से भरपूर होते हैं। जो लोगों को पसंद आता है, जो लोगों को एगिटेट करता है, वही मटेरियल जो है लोग देखते हैं। उदाहरण देना चाहूँगा मैं अपने यूट्यूब की जो ऑडियंस है उसको मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऑडियंस किस तरह की है और कितना कौन सी ऑडियंस वीडियो देखती है। हमारे यूट्यूब चैनल पर 45 वर्ष से लेकर 65 वर्ष की आयु तक के सबसे अधिक ऑडियंस है, दर्शक हैं। अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि जो हमारा युवा है, युवा किसे कहेंगे? आज युवा वो है जो 15 साल से लेकर 25 साल तक का है। और ये जो 15 साल से लेकर 25 साल तक का युवा है, यह दिन रात यूट्यूब और फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया पर उपलब्ध रहता है, उपस्थित रहता है। अगर वो दिन रात सोशल मीडिया पर उपस्थित है तो वह उस पर क्या देखता है? ये हमारे चैनल की अपनी बात नहीं है। हमारे दो चैनल हैं, NB NEWS 24x7 और धम्मपथ इंडिया। दोनों चैनल पर यही रेशो है। और जितने भी समाज का आंदोलन चलाने वाले चैनल हैं, बहुजन मिशन मूवमेंट से जुड़े हुए चैनल हैं, अगर मैं उनकी भी बात करूं तो उनका भी यही रेशो आपको नजर आएगा कि जो वीडियोस को संजीदगी से देखने वाले लोग हैं वो 45 से 65 साल की उम्र वाले लोग हैं। यानी कि जो और वो वाले वीडियो जिसमें बहुत चिंतन हो, गंभीर चिंतन हो, और महिलाओं की उपस्थिति तो उसमें नगण्य है, मात्र 10-11%।
हमारे बहुत सारे विद्वान यूट्यूब के माध्यम से आपको समझाने का कार्य करते हैं, युवा को समझाने का कार्य करते हैं, लेकिन युवा तो उनकी बात सुनता ही नहीं है, उनसे बोर हो जाता है। लक्ष्मण यादव जी अपने आधा घंटे का, एक घंटे का वीडियो बनाते हैं और आधा घंटा, एक घंटा आप कौन युवा देखेगा? अगर उनको फिल्म देखने के लिए बोल दो तो वो तीन घंटा फिल्म देख लेंगे नॉन स्टॉप। लेकिन अगर एक घंटे का कोई कैडर प्रोग्राम हो, उसको देखने की बात है तो बिल्कुल नहीं देखेंगे। वो क्या देखते हैं? टिकटॉक पर एक मिनट का, डेढ़ मिनट का वीडियो, उसमें क्या होता है? मरने मारने की बात। अगर हमारे समाज पर उंगली उठाई तो सीना चीर देंगे। ऐसी बातें हमारे युवाओं को ज़्यादा पसंद है। नया नया खून है और ऐसी वीडियोस आपको अधिकतर यूट्यूब पर या कहीं पर भी जो देखने को मिलेंगी, वही आपको जो है बढ़ चढ़ कर पब्लिश होती हुई दिखाई देंगी, शेयर होती दिखाई देंगी। जातिवाद के ऊपर आधारित चमार, जाटव, इस ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करने वाले वीडियोस बहुत बड़ी तादाद में लोग देखते हैं, उनको सब्सक्राइब भी करते हैं, उनको शेयर भी करते हैं। और टिकटॉक पर जो अधिकतर मैंने फॉलोअर्स देखे हैं, किसी के नाम के आगे अगर अंबेडकर लगा दिया, किसी के नाम के आगे जाटव लगा दिया, किसी के नाम के आगे चमार लगा दिया, जय भीम लिख दिया, तो वहां पर फॉलोअर्स की संख्या देखिए अपने आप बढ़ जाती है। हमारा युवा आज भटकाव में है, पूरी तरह भटकाव में है। और विशेष तौर पर जब लड़कियों की बात आती है, महिलाओं की बात आती है, तो वह महिलाओं की तरफ अत्यधिक आकर्षित होता हुआ दिखाई देता है। साथियों, जो मिशन मूवमेंट की बात करता है उसे मिशन मूवमेंट पहले समझ में आना चाहिए। लेकिन जब हम मिशन मूवमेंट की किसी भी युवा से बात करते हैं तो वह वहां पे बिल्कुल जीरो दिखाई देता है। उसे जय भीम के नारे लगाने को कहो तो सबसे आगे दिखाई देगा। जय भीम के नारों से मिशन मूवमेंट चलने वाला नहीं है। हालांकि जय भीम के नारों से आंदोलन को उत्तेजना जरूर मिलती है और उत्तेजना भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, लेकिन उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है कि आप अपने इतिहास को अच्छी तरह से समझें। पेरियार साहब ने एक बहुत अच्छी बात कही थी कि छात्रों को अपने जीवन काल में, छात्र जीवन काल में कभी भी अपने छात्र जीवन से भटकना नहीं चाहिए। किसी भी आंदोलन में कोई भी घटना घटी हो, कुछ भी हो, उसकी तरफ अपना ध्यान नहीं लेकर जाना चाहिए। उन्हें केवल और केवल अपने छात्र जीवन में पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए। ये जो हमारे समाज का जो छात्र वर्ग है, युवा वर्ग है, इसकी उम्र जो है 25 से 30 वर्ष तक, अगर मैं कहूं कि 25 से 30 वर्ष की उम्र तक सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करे और पढ़ाई के सिवा कुछ ना करे, तो हमारे समाज के आंदोलन अवरुद्ध नहीं होने वाले हैं। क्योंकि युवाओं की अगर मैं उम्र की बात करूं, जिसे हम युवा कहते हैं, तो वह 30 से 50 साल तक का जो व्यक्ति है वह भी युवाओं की श्रेणी में आता है। यानी कि जो 20 साल का जो वर्ग है, ये बहुत बड़ा वर्ग है, ये आंदोलन करेगा आपके लिए, ये छात्रों के लिए भी आंदोलन करेगा जो अभी बचपन में है, और ये बूढ़ों के लिए भी आंदोलन करेगा, ये सबके लिए आंदोलन करेगा। इसका उद्देश्य है, इसके ऊपर जिम्मेदारी है आंदोलन की। 30 साल से पहले कोई भी युवक या 30 साल से पहले अपनी कोई अपनी लाइफ को सेटल कर चुका है, नौकरी पा चुका है या कुछ भी अच्छा जीवन यापन कर रहा है, तो वह आ सकता है आंदोलन में। लेकिन जब तक वह सेटल नहीं हुआ है तो उसको किसी भी आंदोलन में शिरकत नहीं करनी चाहिए, उसको अपने भविष्य पर ध्यान लगाना चाहिए। और वह जितनी संजीदगी से अपने करियर पर ध्यान लगाएगा, अपनी पढ़ाई लिखाई पर ध्यान लगाएगा, उतना ही फायदा बहुजन आंदोलनों को होगा, क्योंकि वह उस पढ़ाई लिखाई में चिंतन मनन करने की शक्ति अपने अंदर समाहित करेगा, उसको पैदा करेगा। और साथियों, मैं एक बात और बताना चाहता हूं आपको कि आज जो युवा आपको आंदोलन करते दिखाई दे रहे हैं, जिस युवा ने भी आंदोलन किया है, मैं गारंटी से कह रहा हूं, उनमें से एक दो अपवाद छोड़ दें तो किसी को भी सरकारी नौकरी नहीं मिलने वाली है। ये वे लोग हैं जिनको सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी, लेकिन ये लोग बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य कर रहे हैं उन लोगों के अधिकारों के लिए जिन लोगों को सरकारी नौकरी मिलेगी। और वे जिन लोगों को सरकारी नौकरी मिलेगी वे कभी भी मिशन मूवमेंट के आंदोलनों में खड़े होते दिखाई नहीं देते हैं। तो मैं अपने युवा वर्ग से यह अपील करना चाहता हूं कि आप पढ़ने लिखने पर जोर दें और किसी भी यूट्यूब पर किसी विद्वान का कोई वीडियो हो जिसमें वह समझदारी की बात कर रहा हो तो उसे बड़े ध्यान से सुनो और पूरा समय उस पर लगाओ, और समय ना हो तो बाद में समय निकाल कर उसको सुनो, लेकिन उस वीडियो को जरूर सुनो और उसको शेयर भी करो, आगे बढ़ाओ उसको। और ये जो आलतू फालतू के जो वीडियोज हैं, मैसेजेस हैं, इनको आप अवॉइड करना सीखो। महिलाओं से बात आप करते हैं लेकिन अपनी लिमिट में रहकर बात करें। आपका आंदोलन आपका उद्देश्य होना चाहिए, आपके आंदोलन का उद्देश्य है उसकी मंजिल आपके उद्देश्य और आपकी मंजिल होनी चाहिए। आप इस बात को कभी ना भूलें, आप पेरियार जी की वो बात कभी ना भूलें, आप बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर की बात को ना भूलें कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर ने जब समाज के लिए आंदोलन करना आरंभ किया तब उनकी योग्यता क्या थी, इस बात को कभी ना भूलें। अगर इस बात को आप भूलेंगे नहीं और इस बात को याद रखकर आप बहुजन समाज के मिशन मूवमेंट को समझेंगे तो आप निसंदेह इस बहुजन समाज के लिए एक प्रगति का कारक सिद्ध होंगे, नहीं तो आप इस समाज की प्रगति में बाधक तत्व ही साबित होंगे। तो साथियों, इसी उम्मीद के साथ कि जो हमारा युवा है वह अपनी पढ़ाई लिखाई पर ध्यान लगाए, वह राजनीति से या जो भी आंदोलन हो रहे हैं उनमें कम से कम दिलचस्पी ले, संपर्क में रहे, लेकिन कम से कम दिलचस्पी और कम से कम भागीदारी अपनी निभाए और अपने बुजुर्गों के मार्गदर्शन में जो बड़े बुजुर्ग हैं, अनुभव है उनके पास, उनसे चर्चा करके जब वोट डालने जाएं तो उनकी सहमति से या फिर उनका अनुभव प्राप्त करके और तब डिसीजन लेकर अपने विवेक के आधार पर सही जगह पर अपना मतदान करें, तभी बहुजन समाज के आंदोलन सफल हो पाएंगे। जय भीम, नमो बुद्ध साथियों।
अपना चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल NB NEWS 24x7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं।